दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों हुआ तो हुआ के जरिए प्रधानमंत्री मोदी ने गिनाए कांग्रेस के घोटाले, कहा अब बहुत हुआ। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश के रतलाम में एक चुनावी सभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस नेता सैम पित्रोदा के चौरासी पर दिए बयान हुआ तो हुआ के जरिए कांग्रेस पर जमकर के हमला बोला। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस सरकार के हुए घोटाले भी गिनवाए। मोदी ने कहा है कि कांग्रेस कह रही है कि हुआ तो हुआ, लेकिन जनता कह रही है अब बहुत हुआ। जी हाँ दोस्तों, राहुल गांधी पर गाली गलौज का आरोप कराते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने ये हमारे संस्कार है, ये रतलामपुर के संस्कार है कि हम मां भारती के वंदना से अपना काम शुरू करते हैं, लेकिन हमेशा याद रखनी चाहिए कांग्रेस को भारत माता की जैसे दिक्कत है। मुझे गाली दे दो, मुझे खुशी होगी, लेकिन भारत माता की जय नहीं बोल सकते। उन्होंने कहा है कि देश गाली भक्ति से चलेगा या राष्ट्रभक्ति से चलेगा। नामदार भाषण की शुरुआत की गाली तो देते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि कांग्रेस का नामदार परिवार पिकनिक के लिए देश के युद्धपोत का इस्तेमाल करता है और सवाल और जवाब मांगने पर निर्जल होकर के जवाब देता है, हुआ तो हुआ। उन्होंने कहा है कि पनडुब्बी घोटाला हो या फिर हेलीकॉप्टर घोटाला, इसका एक ही जवाब हुआ, हुआ तो हुआ। मोदी ने कहा है कि इनके राज्य में हमने वीर सपूतों को बुलेट प्रूफ जैकेट तक नहीं दिला पाए। आतंकी और नक्सली हमले में हमारे वीर साथी अपनी जान गंवा देते हैं। ये लोग कहते हैं हुआ तो हुआ। ऐसे मुश्किल सवालों का इनके पास जवाब ही नहीं होता है, सिर्फ एक जवाब होता है, हुआ तो हुआ। उन्होंने कहा है कि इसी तरीके से भोपाल में जो गैस कांड हुआ उसका खामियाजा आज भी लोग भुगत रहे हैं और इस बारे में पूछा जाता है तो वो अलग अंदाज में कहते हैं हुआ तो हुआ। प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस सरकार के हुए घोटाले का जिक्र करते हुए कहा है कि कॉमनवेल्थ घोटाले करके उन्होंने देश की प्रतिष्ठा दांव पर लगा दी, लेकिन जवाब मिला हुआ तो हुआ। टू जी घोटाले करके इन्होंने देश के टेलीफोन सेवाएं महंगी कर दी और कोयला घोटाला करके इन्होंने देश की संपदा को लूट लिया और जवाब में कहा हुआ तो हुआ। ये महामिलावटी लोग कह रहे हैं हुआ तो दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी ने महागठबंधन पर सीधा निशाना साधते हुए कहा कि वो मध्य वर्ग जिसे कांग्रेस लालची कहती है, जिस पर टैक्स बढ़ाने की धमकी देती है, वो कह रहा है महामिलावटी लोग, मिडिल क्लास का अपमान अब बहुत हुआ। वो नौजवान जिसके अधिकार अब कांग्रेस के करीबी लूट रहे हैं, वो कह रहे हैं भाई भतीजावाद अब बहुत हुआ, वंशवाद अब बहुत हुआ। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि आजादी के 55 साल बाद एक परिवार ने देश को ठगा है, क्या अब भी आप उसको ठगने का मौका देना चाहते हैं क्या? इसमें क्या था? बिजली का बिल माफ हुआ क्या?
बिल माफ हुआ क्या या बिजली की सप्लाई हाफ हुई क्या? उन्होंने कहा है कि आज किसानों के घर पर पुलिस पहुंच रही है, कर्जदार किसानों को जेल जाने की नौबत आ रही है, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, ईरान के साथ तनाव में भड़का अमेरिका, सऊदी अरब के दो टैंक उड़ाए। जी हां दोस्तों, अमेरिका और ईरान के बढ़ रहे तनाव के बीच सऊदी अरब को भारी नुकसान हुआ है। बताया जा रहा है कि संयुक्त अरब अमीरात के अपतटीय क्षेत्र फुजैरा में सऊदी अरब के दो तेल टैंक पर हमला हुआ है, लेकिन अब तक अमीरात की ओर से यह साफ नहीं हुआ कि हमला के पीछे कौन जिम्मेदार है। संयुक्त अरब के ऊर्जा मंत्री खालिद अल फलीह ने कहा है कि दो तेल टैंक के जहाजों को काफी नुकसान हुआ है। फलीह ने बताया है कि दोनों सऊदी अरब तेल जहाज पर हमला उस वक्त हुआ जब दोनों जहाज अरब सागर को पार कर रहे थे। वहीं हमले के पीछे अमेरिका का हाथ होने की बात कही जा रही है, क्योंकि ईरान से बढ़ते तनाव के बीच अमेरिका ने यह आगाह किया था कि ईरान क्षेत्र में समुद्री यातायात को निशाना बनाया जा सकता है। इसी चेतावनी की पृष्ठभूमि में पोतों पर हमले की खबर आई है। हालांकि ईरान ने इस हमले की जांच की मांग की है। आपको बता दें कि अमेरिका और ईरान के बीच तनाव के बढ़ने के कारण कथित खतरे का मुकाबला करने के लिए अमेरिका के पास फारस की खाड़ी में एक युद्धपोत बी दो बम वर्षक विमान पैट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम की तैनाती की है, जो अर्लिंगटन खाड़ी में अब्राहम लिंकन स्ट्रीट समुद्र से जुड़ा हुआ है। आपको बता दें कि अमेरिका ऐसा मनोवैज्ञानिक दबाव ईरान पर बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। दोनों देशों के रिश्तों में 2015 में तब से खटास आई हुई है जब से अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ साल 2015 में हुई परमाणु संधि को तोड़ दिया था। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है राजस्थान से। गहलोत सरकार ने बदला सिलेबस, अब सावरकर की क्रांतिकारी जीवनी नहीं अंग्रेजों से दया मांगने वाली कहानी पढ़ाई जाएगी। जी हां दोस्तों, पूर्ववर्ती बीजेपी सरकार ने कई फैसले पलट चुकी। राजस्थान की गहलोत सरकार ने अब स्कूली पाठ्यक्रम में वीर सावरकर की जीवनी वाले पाठ में बदलाव किया है। तीन साल पहले तत्कालीन बीजेपी सरकार ने जो सिलेबस तैयार किया था उसे वीर सावरकर जो महान देशभक्त, वीर और क्रांतिकारी बताया था, लेकिन कांग्रेस सरकार की तरफ से किए गए बदलाव में सावरकर को ब्रिटिश सरकार के दया मांगने वाला बताया गया है। राजस्थान में सत्ता आने के बाद प्रदेश की अशोक गहलोत सरकार ने स्कूली पाठ्यक्रम की शिक्षा का काम शुरू कर दिया था। इस काम के लिए दो कमेटियों का गठन किया गया था। माध्यमिक शिक्षा के सिलेबस की समीक्षा के लिए बनाई गई कमेटी कक्षा दस में पढ़ाए जाने वाले पाठ अंग्रेजी साम्राज्य का प्रतिकार एवं संघर्ष के कई महापुरुषों की जीवनी इसमें शामिल है। आपको बता दें कि राजस्थान के शिक्षा मंत्री ने ट्वीट करके कहा है कि वीर सावरकर जैसे लोग जिसका स्वतंत्रता आंदोलन में कोई योगदान नहीं था, उनकी किताबों की महामंडिता क्यों किया जा रहा है। हमारी सरकार आई तब हमने कमेटी का गठन किया था जिसमें चीजों का विश्लेषण किया। अब जो भी कुछ किताबों में है वो पक्के सबूत के साथ पर आधारित है। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, अखिलेश यादव बोले मोदी हमारे नहीं सिर्फ एक प्रतिशत लोगों के पीएम है। जी हाँ दोस्तों, गाजीपुर में समाजवादी न्याय के महापरिवर्तन रैली में पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने प्रधानमंत्री मोदी पर जमकर के हमला बोला। उन्होंने कहा है कि दो दिन पहले जो जनसभा इस मैदान में हुई थी तो जनता ने उसका सफाया कर दिया था। अखिलेश यादव ने कहा है कि यह देश के भविष्य का चुनाव है, मोदी सरकार की वजह से देश नाजुक स्थिति में। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने कहा है कि हमारी सरकार में भर्तियां आसान कर दी थी, पहले समय लगता था। सपा सरकार में दसवीं और बारहवीं पास करके दौड़ने दिखने वाले लोगों की भर्ती की जाती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं होता है। पूर्व सीएम ने कहा है कि मोदी ऐसे प्रधानमंत्री है जो हमारे नहीं, वह देश के एक प्रतिशत लोगों के प्रधानमंत्री हैं। जी हाँ दोस्तों, अब चौकीदार की चौकीदारी नहीं चलेगी। जी हाँ दोस्तों, इस पर अखिलेश यादव ने कहा है कि मोदी चाय वाला बनकर 2014 में आए, चाय वाला समझकर लोगों ने उन पर भरोसा कर दिया। हालांकि पांच वर्ष में पता चल गया है कि चाय कैसी थी। अब चाय का नशा उतर गया है, क्योंकि चाय वाले अब चौकीदार बनकर गया है। ऐसे में यह चुनाव चौकीदार की चौकी छीनने का है। न्यू इंडिया की बात कर रहे प्रधानमंत्री मोदी सरकार ने सिर्फ लोगों को धोखा दिया है। अखिलेश यादव ने कहा है कि हम नया भारत बनाएंगे, नए भारत के लिए हमें नया प्रधानमंत्री देना होगा। अगर जनता का समर्थन मिला तो हम चौकीदार की चौकीदारी छीन लेंगे। जी हां दोस्तों, नौकरी मांगी तो पकौड़े तलने के लिए भेज दिया जाएगा। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी पर हमला करते हुए अखिलेश यादव ने कहा है कि सरकार ने सिर्फ झूठे सपने दिखाए, अच्छे दिन के नाम पर सिर्फ लोगों को ठगा, किसानों को भरोसा दिलाया कि लागत की दुगना कीमत मिलेगी, लेकिन किसी भी किसान को लागत की दुगना कीमत नहीं मिली। मोदी सरकार ने गरीबों और किसानों को धोखा दिया। अखिलेश यादव ने कहा है कि जीएसटी और नोटबंदी करके मोदी सरकार ने रोजगार छीन लिया है। युवाओं ने नौकरी मांगी तो पकौड़े तलने के लिए भेज दिया। इस पर युवाओं की भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है। जी हां दोस्तों, अखिलेश यादव ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार ने जनता के साथ जानवर भी नाराज है। कुछ दिन पहले सांड हेलीकॉप्टर पर शिकार लेकर के पहुंचा था, लेकिन अब सांड को पता चल गया है कि वह गलत जगह आ गया था और वह चला गया। अब वह सांड किसी भी जान को ले सकता है, उसके लिए सिर्फ सीएम योगी आदित्यनाथ जिम्मेदार। अखिलेश यादव ने कहा कि योगी सरकार ने सौ नंबर वाली पुलिस को भी खराब कर दिया है। छात्राओं को मिलने वाला लैपटॉप, समाजवादी पेंशन सब कुछ छीन लिया है। अखिलेश यादव ने कहा कि जब लखनऊ में उनका आवास खाली कराया था तो मुख्यमंत्री उसे गंगाजल से धुलवाया था। आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ था कि हमें बदनाम करने के लिए टोटी निकालकर ले जाने वाली बातें कही गई। खैर, अगर हम सत्ता में आए तो जैसा वह टोटी ढूंढ सकते थे वह हम वैसा ही चीलम ढूंढ सकेंगे। अखिलेश यादव ने कहा कि केंद्र और राज्य दोनों ही साजिश और षड्यंत्र की सरकार है। ये गठबंधन परिवर्तन के लिए है। छह चरण में हम जीत चुके हैं और सातवें चरण में जनता को गाजीपुर और बलिया से भी जिताना होगा। दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, सैम पित्रोदा के बयान पर राहुल गांधी को देनी पड़ी फिर से सफाई, बोले पित्रोदा को शर्म आनी चाहिए। जी हां दोस्तों, कांग्रेस नेता सैम पित्रोदा का उन्नीस सौ चौरासी के सिख दंगों को लेकर दिया गया बयान उनकी पार्टी का पीछा नहीं छोड़ रहा है।
कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने पंजाब के फतेहाबाद साहिब में एक जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने सफाई देते हुए कहा कि सैम पित्रोदा ने उन्नीस सौ चौरासी के सिख दंगों के बारे में जो भी बात कही वे वो गलत है और उस बयान के लिए उसे देश को माफी मांगनी चाहिए। मैंने इसके बारे में फोन पर बात किया है, लेकिन मैंने उनसे कहा है कि जो कुछ बोला है वह गलत है, उन्हें इसके बारे में शर्म आनी चाहिए और सार्वजनिक तौर पर उनको माफी मांगनी चाहिए। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले मीडिया से बातचीत करते हुए कांग्रेस नेता सैम पित्रोदा ने सिख दंगों को लेकर के कहा था, जो हुआ सो हुआ, जिसके बाद न सिर्फ पूरे देश के राजनीतिक दलों को कांग्रेस को घेरने का मौका मिल गया। सिख दंगे के बढ़ते विरोध प्रदर्शन को देखते हुए कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने सैम पित्रोदा के इस बयान को पार्टी लाइन से अलग कर दिया था, जिसके बाद सैम पित्रोदा को माफी मांगनी पड़ी थी। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के खंडवा में सैम पित्रोदा के विवादित बयान को लेकर के निशाना साधा था। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि यहां एक जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि उन्नीस सौ चौरासी के सिख दंगों के बाद अत्याचार हुआ, कत्लेआम हुआ, ये कहते हैं हुआ तो हुआ। भोपाल में हजारों लोगों को जहरीला गैस के हवाले कर दिया गया, कई पीड़ितों को बर्बाद कर दिया गया, गुनहगारों को भगा दिया गया, और अगर आज उनसे पूछा जाता है तो वे कहते हैं हुआ तो हुआ, मतलब मरे तो मरे।